सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आ गया हूँ फिर से और एक नए मजेदार वीडियो में, और इस वीडियो में भी आप काफी कुछ सीखने वाले हो। यहाँ पर बताने वाला हूँ Playstore से जुड़े हुए फाइव ऐसे हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड यूजफुल भी होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी ऐप को अपने sd card और एक्सटर्नल में सेंड कर सकते हो या ट्रांसफर कर सकते हो या डाउनलोड कर सकते हो, सब कुछ, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करता हूँ वीडियो को एंड चैनल को Subscribe जरूर करना। स्टार्ट करता हूँ नंबर वन से। देखो जनरली कुछ इस तरीके से हम अपने Playstore को ओपन करते हैं ना, आप भी इसी तरीके से अपने Playstore को चलाते हो। एंड काफ़ी लोगों के पास बहुत सारा आईडी भी होता है, मुझे पता है, और बहुत सारे आप लोगों के पास भी होगा ही। एंड देखो उसे चेंज करने के लिए हम ऊपर टैप करते हो एंड यहाँ पर आप इसमें टैप करके आपने किसी दूसरे आईडी में स्विच करते हो। लेकिन Playstore में इससे अच्छा एक एडवांस फीचर्स भी मिलता है जिससे आप ईजिली चेंज कर सकते हो, वो भी काफ़ी कमाल का है। तो चलो दिखाता हूँ। जैसे कि ये वाला तो ओल्ड हो गया है एंड न्यू वाला फीचर्स देखो, आपको जैसे ऊपर आपकी जो लोगो आइकन मिलता है, आपको बस ऊपर या नीचे की तरफ आपको बस इसे स्लाइड करना है एंड आपका जो आईडी एक स्लाइड के रूप में चेंज होगा कुछ इस तरीके से। देख पा रहे हो यहाँ पर आप जैसे ही आप ऊपर करो या नीचे करो, आपका जो आईडी है वो सेकंड थर्ड जो भी जितना भी आईडी है वो यहाँ पर ओपन होने लगता है, जो देखकर काफी अच्छा लगता है एंड एक अच्छा एनिमेशन के साथ यहाँ पर हो जाता है। तो अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया है तो ट्राई करके देख सकते हो, अगर काफी ज्यादा आईडी यूज करते हो तो, ठीक है, तो इसे ट्राई करके देखना है। एंड बात करता हूँ अब नंबर टू की। देखो Playstore में हमें काफ़ी सारे एप्लीकेशन एंड काफ़ी सारे ऐप्स, गेम वगैरह बहुत कुछ मिल जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि Playstore में काफ़ी सारे गेम ऑनलाइन चलता है एंड ऑफलाइन चलता है, उसे आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, कैसे जान सकते हो कि कौन सा ऐप ऑनलाइन चलेगा या कौन सा गेम या ऐप ऑफलाइन चलेगा। तो वो भी यहाँ पर फीचर्स हमें Playstore में मिलता है। जैसे कि यहाँ पर आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ, कोई भी ऐप या गेम आपको सर्च कर लेना है, जो कि यहाँ पर मैं कर ले रहा हूँ BGMI, ठीक है। तो BGMI जैसे मैंने सर्च किया एंड यहाँ पर उसका ओपन हो चुका है वो ऐप या गेम। उसके बाद आपको यहाँ पर देख पा रहे हो कुछ इस तरीके की एक शेप के अंदर यहाँ पर लिखा होता है, जिससे आप स्लाइड करते हो तो यहाँ पर आपको दिख जाता है कि ये ऑनलाइन चलेगा या ऑफलाइन। आप इस तरीके से स्लाइड करना है, यहाँ पर आपको ऑफलाइन का ऑप्शन नहीं आ रहा है, मीन्स आपका जो ये गेम है ये ऑनलाइन चलेगा, ऑफलाइन नहीं चलने वाला। चलो दूसरा किसी एप्लीकेशन में आपको दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं कैंडी क्रश ले लेता हूँ, ये वाला सभी लोगों को पता है ये ऑफलाइन भी चलता है। तो जैसे कि यहाँ पर जैसे बताया ये वाला शेप के अंदर यहाँ पर आपको स्लाइड करके देखना है। यहाँ पर जैसे स्लाइड करते हो ये देखो यहाँ पर ऑफलाइन है, इसका मतलब कि ये गेम आप ऑफलाइन खेल सकते हो। ऐसे आप जितने चाहे उतने ऐप्स को इंस्टॉल करने से पहले आप इसे चेक कर लेना कि कौन सा गेम ऑनलाइन चलता है कौन सा ऑफलाइन चलता है, ठीक है। जैसे कि एक यहाँ पर कैरम भी है तो यहाँ पर भी आप इसे चेक कर लेना ये किस तरीके से चलता है। यहाँ पर देखो ये ऑफलाइन चलता है, मीन्स आप उसे ऑफलाइन खेल सकते हो। काफ़ी बार आपको पता नहीं चलता है, आप उसे इंस्टॉल कर लेते हो, फिर बाद में पता चल जाता है कि ये ऑनलाइन चलने वाला है, तो इसे ट्राई करना।
अब बात करता हूँ नंबर थ्री की। तो देखो ये वाले ट्रिक्स भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। जैसे कि आप Playstore में कुछ इस तरीके से अपने Playstore को ओपन करते हुए, या आपके घर में बच्चा है वो भी Playstore को हंड्रेड परसेंट यूज़ करता ही होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे गेम्स मिल जाता है जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन Playstore में भी काफ़ी सारे एडल्ट गेम वगैरह कुछ आ जाता है, ठीक है। तो उसे आप कैसे रोक सकते हो, देखो उसके लिए आपको सेटिंग में आना है इस तरीके से, एंड यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलता है फैमिली का, तो आपको बस इसमें क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो जो फैमिली का ऑप्शन मिलता है उसमें आप क्लिक कर देना है, एंड यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिखाई देगा जो कि है पेरेंटल कंट्रोल, ठीक है। देखो ये होता क्या है, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये ऑफ है, इसे आपको ऑन करके रखना होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं टैप कर रहा हूँ एंड यहाँ पर देख पा रहे हो ये वाला जो ऑफ है, इसे आप जैसे ही ऑन करते हो तो आपको यहाँ पर एक पिन सेट करना होता है, जो कि यहाँ पर देख पा रहे हो। यहाँ पर आप अपने मुताबिक कोई भी अच्छा पिन सेट कर लेना जो कि आप बाद में उसे ट्राई करो और खोल सको, मतलब आपके लिए ज़रूरत पड़ने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऐसे ही यहाँ पर एक सेट कर देता हूँ वन टू थ्री फोर, ठीक है। आप भी अपने मुताबिक यहाँ पर बस सेट कर लेना कोई भी एक अच्छा पिन जो आपको याद रहे। तो यहाँ पर one two three four confirm आपको फिर से वही करना है एंड यहाँ पर ओके कर देना है। अब देखो यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, ऐप्स एंड गेम और यहाँ पर फिल्म्स का, ठीक है। आप देखो यहाँ पर सेट कर सकते हो एज के मुताबिक, आपके घर में कितना एज के बच्चा है, मतलब आपको किस तरीके के कंटेंट या ऐप्स गेम्स वगैरह दिखाना है उनको, आप वहाँ पर उसे सेलेक्ट करो, ठीक है। यहाँ पर जैसे है आप एटीन प्लस की जो गेम्स वगैरह उसे हाइड करने के लिए कुछ इस तरीके से आप टैप करो एंड जितने भी एज ग्रुप के आपको गेम चाहिए या फिर ऐप्स चाहिए आप उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर देना एंड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सेव कर देना है। उसके बाद होगा ये कि आपका बच्चा कभी भी Playstore को ओपन करता है तो उसके सामने जो भी ऐप्स वगैरह आएंगे या जो भी गेम वगैरह आएगा वो सब कुछ उसके एज के मुताबिक आने वाला है। यहाँ पर कोई भी एडल्ट कंटेंट वगैरह फालतू के नहीं आने वाला है, ठीक है। बात करता हूँ नंबर फोर की। देखो इस वाले फीचर में बताने वाला हूँ कि ये फीचर अगर आप ऑन कर देते हो तो आपका इंटरनेट डेटा काफ़ी ज़्यादा बचने वाला है। तो आपको करना बस कुछ इस तरीके से आपको अपनी आईडी में लॉगिन हो जाना है एंड यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। आप बस यहाँ पर सेटिंग में सिंपली क्लिक कर दें एंड यहाँ पर अब आपको जाना होगा नेटवर्क प्रेफरेंस, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेटवर्क प्रेफरेंस में आप जैसे ही यहाँ पर टैप करते हो तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आता है, यहाँ पर देख पा रहे हो। एंड यहाँ पर जो ऑटो अपडेट ऐप्स है, ये अगर ओवर एनी नेटवर्क होगा तो आपका इंटरनेट डेटा काफ़ी ज़्यादा खत्म होता है। मीन्स आपका जो भी ऐप उसमें कोई भी अगर अपडेट आता है तो अपने आप अपडेट होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर उसे don't auto update करना, मतलब आपको जब भी किसी ऐप को अपडेट करना हो तो आप खुद ही उसे जाकर Playstore से अपडेट करना, नहीं तो काफ़ी सारे ऐप जो है वो अपने आप ही अपडेट हो जाता है, जो कि आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा ले ले। तो आप इस सेटिंग को भी कर सकते हो। बात करते हैं नंबर फाइव की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए अभी तक आपने यहाँ पर रुका हुआ है, ठीक है। चलो बताता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल के किसी भी एप्लीकेशन को अपने एक्सटर्नल या sd card में सेंड कर सकते हो या फिर डाउनलोड कर सकते हो। देखो उसके लिए हमें यहाँ पर सेटिंग में लाना होता है, ठीक है। होता ये था कि पहले वाले जितने भी मोबाइल्स आते थे उनमें यहाँ पर हमें सिस्टम मिलता था सेंड करने का अपने sd card या एक्सटर्नल स्टोरेज में, ठीक है। अभी उसके लिए यहाँ पर आपको सेटिंग मिलाना पड़ता है, जो कि सेटिंग दिया रहता है लेकिन हाइड ही लिखता है, ठीक है। तो आपको इसे हाइड को अनहाइड करना होगा। देखो उसे करने के लिए आपको यहाँ पर अपने अबाउट फोन में आना है एंड यहाँ पर बिल्ड नंबर में आपको सात या आठ बार आप प्रेस करना, तो आपका जो डेवलपर ऑप्शन है आपके मोबाइल का वो यहाँ पर ओपन ऑन हो जाता है, मीन्स, ठीक है। और यहाँ पर ऑन होने के बाद आपको वो डेवलपर ऑप्शन में चले जाना है। अब देखो डेवलपर ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा, एडिशनल सेटिंग आपके मोबाइल में आप फाइंड करना है एंड यहाँ पर आप जैसे ही टाइप करते हो आपको यहाँ पर अपने जो डेवलपर ऑप्शन है वो यहाँ पर आपको दिखाई देने वाला है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये रहा डेवलपर ऑप्शन, तो आप कुछ इस तरीके से इसमें टैप कर देना। अब देखो यहाँ पर काफ़ी सारे सेटिंग मिलता है, लेकिन आपको किसी में भी छेड़छाड़ नहीं करना है, मतलब बिना जांच करे या बिना जांचे। तो देखो आपको यहाँ पर मैं जो बता रहा हूँ उस सेटिंग को ही आपको इसे ऑन करना होगा, जैसे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे ओपन कर स्लाइड करता हूँ ऊपर एंड यहाँ पर हमें मिल चुका है, देख पा रहे हो यहाँ पर force allow app on external, ठीक है। एक्सटर्नल मीन्स आप अपने sd card me अपने जो भी ऐप्स थे उसे आप यहाँ पर ट्रांसफ़र करने के लिए इसे आपको ऑन करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो ये देख पा रहे हो ऑफ है, इसे आपको बस सिंपली ऑन कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन है आप चाहो तो उसे अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल करना तो आपके sd card में होगा, या फिर आपको कोई ऐप को इंस्टॉल ही करना है तो आप डायरेक्ट अपने Playstore में आ जाना है एंड Playstore में जो भी कोई आपको एप्लीकेशन पसंद आता है उसे आप सर्च करना। जैसे कि यहाँ पर मैं कोई एक एप्लीकेशन लेकर आपको दिखाता हूँ एंड वो वाला जो एप्लीकेशन है वो आपके sd card में होगा। जैसे कि यहाँ पर लूडो है, ठीक है। इस लूडो को मैं अगर इंस्टॉल करना चाहूँ तो ये यहाँ पर इंस्टॉल मैंने लगा दिया एंड ये होगा अब हमारे sd card में। तो कुछ हद तक लेता है इंटरनल, लेकिन ये sd card में सेव हो जाता है। तो आप कुछ इस तरीके से अपने sd card me app को इंस्टॉल कर सकते हो। अब इन पांचों फीचर्स में से आपको कौन सा फीचर सबसे बेस्ट लगा comment करके जरूर बताना है एंड चैनल में नए हो तो प्लीज Subscribe करके जाना। मिलता हूं अब अपने नेक्स्ट वीडियो में जो कि काफी अच्छा और इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। Till then good bye.